क्या आप वर्तमान में ऐसे समय से गुजर रहे हैं जो चुनौतीपूर्ण और सशक्त दोनों लगता है? शायद आप ऐसी भावनाओं और विचारों का अनुभव कर रहे हैं जो पूरी तरह से नए या तीव्र हैं, और आप सोच रहे हैं कि क्या यह आध्यात्मिक जागृति हो सकती है। चाहे आप अपने अनुभवों की तीव्रता से अभिभूत महसूस कर रहे हों या नए दृष्टिकोणों से उत्साहित हों, आप एक महत्वपूर्ण आध्यात्मिक यात्रा के शिखर पर हो सकते हैं। इस वीडियो में हम आध्यात्मिक जागृति के संकेतों और लक्षणों का पता लगाएँगे, जिससे आपको अपने जीवन के इस चरण को समझने और नेविगेट करने में मदद मिलेगी। आध्यात्मिक जागृति कैसी लगती है? आध्यात्मिक जागृति जागरूकता और चेतना में एक नाटकीय बदलाव है। यह वास्तविकता की एक नई भावना के साथ जागने जैसा है, जहां आपके आसपास की दुनिया के बारे में आपकी धारणाएँ और भावनाएँ एक महत्वपूर्ण परिवर्तन से गुजरती हैं। आध्यात्मिक जागृति के दस संकेत और लक्षण इस प्रकार हैं। एक, उच्च अंतर्ज्ञान। आध्यात्मिक जागृति के पहले लक्षणों में से एक है अंतर्ज्ञान में वृद्धि। अंतर्ज्ञान को अक्सर एक आंतरिक ज्ञान, एक सूक्ष्म आवाज़ या भावना के रूप में वर्णित किया जाता है जो बिना किसी सचेत तर्क के हमारा मार्गदर्शन करती है। कल्पना कीजिए कि ऐसे कौन से पल हैं जब आपको अचानक से सही रास्ता पता चल जाता है या जब आप किसी चीज़ को बिना विश्लेषण किए समझ जाते हैं। ये घटनाएँ बार बार और स्पष्ट होती जाती हैं। आप किसी भावना या अनुमान के आधार पर निर्णय ले सकते हैं, जो अक्सर उल्लेखनीय रूप से सटीक और लाभकारी होते हैं। ये बढ़ा हुआ अंतर्ज्ञान आपको अपनी आंतरिक आवाज़ के साथ तालमेल बिठाने में मदद करता है, जो आपके सच्चे स्व से बात करती है। अति सोच और बाहरी प्रभावों से मुक्त, रोज़मर्रा की ज़िंदगी का शोर कम हो जाता है, जिससे आप हर समय अपने अंदर की बुद्धिमत्ता को सुन पाते हैं। जैसे जैसे आप इस बदलाव का अनुभव करते हैं, आपका अंतर्ज्ञान रचनात्मकता और प्रेरणा का स्रोत बन जाता है। आप समस्याओं के नए समाधान खोज सकते हैं या उन रास्तों पर चलने के लिए प्रेरित महसूस कर सकते हैं जिनके बारे में आपने पहले नहीं सोचा था। इस आंतरिक मार्गदर्शन पर भरोसा करना सशक्त बना सकता है, जिससे आपको खुद और अपने उद्देश्य की गहरी समझ प्राप्त हो सकती है। दो, सहानुभूति और करुणा में वृद्धि। आध्यात्मिक जागृति के माध्यम से यात्रा करते समय आप गहरी सहानुभूति और करुणा प्राप्त कर सकते हैं। अचानक आपकी और दूसरों की भावनाओं के बीच की सीमाएँ धुंधली लगने लगेंगी, जिससे आप समझ और संवेदनशीलता की बढ़ी हुई भावना के साथ महसूस कर पाएँगे कि वे क्या महसूस करते हैं। आप दूसरों की भावनाओं के उतार चढ़ाव को वास्तव में महसूस कर सकते हैं। ये बढ़ी हुई सहानुभूति सभी जीवित प्राणियों, लोगों, जानवरों और पर्यावरण तक फैल सकती है। आप प्रकृति की सूक्ष्म अभिव्यक्तियों और जानवरों की खामोश आवाज़ों के साथ और अधिक एक हो जाते हैं, उनकी अनकही कहानियों और ज़रूरतों को महसूस करते हैं। सहानुभूति के साथ साथ आपकी करुणा भी बढ़ती है। ये दयालुता के छोटे छोटे कामों में प्रकट हो सकता है, जैसे किसी मित्र की बात सुनना या किसी अजनबी की ज़रूरत में मदद करना, या यह आपके जीवन में और भी महत्वपूर्ण बदलावों को प्रेरित कर सकता है, जैसे कि उन कारणों के लिए स्वयं सेवा करना जिनकी आपको परवाह है या ऐसी जीवनशैली चुनना जो ग्रह और उसकी आबादी के प्रति अधिक विचारशील हों।
सहानुभूति और करुणा में यह वृद्धि आपके दिल के खुलने और आपकी चेतना के विस्तार का संकेत है। आप सभी जीवन के परस्पर संबंध को देखना शुरू करते हैं, ये पहचानते हैं कि दूसरों की भलाई सीधे आपकी खुद की भलाई को प्रभावित करती है। ये बढ़ी हुई सहानुभूति और करुणा जितनी समृद्ध हो सकती है, खुद की देखभाल करना उतना ही महत्वपूर्ण है। दूसरों की भावनाओं के प्रति गहराई से जुड़े रहना कई बार भारी लग सकता है। स्वस्थ भावनात्मक सीमाएँ निर्धारित करने से आपको अपनी भावनात्मक भलाई बनाए रखने में मदद मिलती है। तीन, सार्थक संबंधों की इच्छा। आध्यात्मिक जागृति का अनुभव करने का एक मुख्य पहलू आपके जीवन में गहरे, अधिक सार्थक संबंधों की इच्छा है। ये बदलाव अक्सर सतही बातचीत से बढ़ते असंतोष और वास्तविक गहराई और प्रामाणिकता प्रदान करने वाले रिश्तों की भूख के रूप में शुरू होता है। आप खुद को सांसारिकता से परे बातचीत के लिए तरसते हुए पा सकते हैं, एक ऐसे स्तर पर जुड़ने की कोशिश कर सकते हैं जो आपकी आत्मा को पोषण दे और दुनिया की आपकी नई समझ के साथ संरेखित हो। जैसे जैसे आप इस यात्रा पर आगे बढ़ेंगे, आपके रिश्तों की प्रकृति में बदलाव आना शुरू हो सकता है। आप उन लोगों की ओर आकर्षित हो सकते हैं जो आपके मूल्यों और दृष्टिकोणों को साझा करते हैं या आपको आगे बढ़ने और नए तरीकों से सोचने के लिए चुनौती देते हैं। आप उन लोगों की तलाश कर सकते हैं जो आपकी दोस्ती में आपकी यात्रा को समझते हैं और उसका सम्मान करते हैं, समर्थन और ज्ञान प्रदान करते हैं। रोमांटिक रिश्तों में आप एक ऐसे साथी की इच्छा कर सकते हैं जो आपके आध्यात्मिक विकास में सहायता और भागीदारी करे। पेशेवर सेटिंग में भी आप खुद को ऐसे काम की ओर आकर्षित पा सकते हैं जो आपके मूल्यों के साथ अधिक संरेखित हो और प्रामाणिक अभिव्यक्ति की अनुमति देता हो। इस बदलाव का मतलब उन रिश्तों को छोड़ देना भी हो सकता है जो अब आपके विकास में सहायक नहीं है। ये पहचानना कि कुछ संबंध आपकी यात्रा में बाधा बन सकते हैं, इस प्रक्रिया का एक अनिवार्य हिस्सा है। ये संतुलन खोजने और यह सुनिश्चित करने के बारे में है कि आपका सामाजिक दायरा आपके आध्यात्मिक मार्ग को दर्शाता है और उसका समर्थन करता है। चार, प्राथमिकताएँ बदलना आध्यात्मिक जागृति के दौरान सबसे ज़्यादा ध्यान देने योग्य बदलावों में से एक है आपकी प्राथमिकताएँ और मूल्य। आप खुद को ये पुनर्मूल्यांकन करते हुए पा सकते हैं कि आपके लिए वास्तव में क्या मायने रखता है, जिससे दुनिया को देखने और उससे बातचीत करने के तरीके में एक महत्वपूर्ण बदलाव आएगा। आप भौतिक संपदा की तुलना में व्यक्तिगत विकास, सार्थक संबंधों और समृद्ध अनुभवों को महत्व देना शुरू कर देंगे। यह एहसास मुक्तिदायक हो सकता है, आपको भौतिक लाभों की तलाश से मुक्त कर सकता है और आपको उन चीज़ों पर ध्यान केंद्रित करने की अनुमति देता है जो वास्तव में आपके जीवन को समृद्ध बनाती हैं। जैसे जैसे व्यक्तिगत विकास आपकी प्राथमिकताओं की सूची में ऊपर चढ़ता है, आप अपने मन, शरीर और आत्मा का पोषण करने वाली गतिविधियों में अधिक समय और ऊर्जा लगा सकते हैं। इसमें ध्यान, योग, पढ़ना या रचनात्मक शौक शामिल हो सकते हैं। इन गतिविधियों में आनंद अक्सर आंतरिक शांति और आत्मखोज से आता है। रिश्तों का भी एक नया महत्व होता है। आप दूसरों के साथ गहरे संबंधों को महत्व देते हैं जो आपसी सम्मान, समझ और समर्थन पर आधारित होते हैं। ये रिश्ते एक दूसरे से जुड़ाव की भावना प्रदान करते हैं और आपसी विकास और जीवन के अनुभवों को साझा करने के लिए एक स्थान प्रदान करते हैं।
अनुभव खुद ही संपत्ति से ज़्यादा मूल्यवान हो जाते हैं। यात्रा करना, नए कौशल सीखना या प्रियजनों के साथ गुणवत्तापूर्ण समय बिताना ज़्यादा महत्वपूर्ण हो सकता है। ये अनुभव आपके जीवन को उन तरीकों से समृद्ध करते हैं जो भौतिक वस्तुएँ नहीं कर सकती, स्थायी यादें प्रदान करते हैं और सार्थक जीवन जीने में गहराई से निहित पूर्णता की भावना प्रदान करते हैं। पाँच, एकता की भावना महसूस करना। आध्यात्मिक जागृति के दौरान अक्सर अनुभव किया जाने वाला एक लक्षण एकता या एकरूपता की गहरी भावना है। यह एक बड़ी, सार्वभौमिक ऊर्जा से जुड़ता है, जो सभी प्रकार के जीवन के साथ सामंजस्य स्थापित करता है। आप ऐसे क्षणों का अनुभव कर सकते हैं जहां आप प्रकृति के साथ गहराई से तालमेल महसूस करते हैं, पेड़ों, आकाश, समुद्र और हर जीवित प्राणी के साथ एक पवित्र रिश्तेदारी महसूस करते हैं। लोगों के साथ अपनी बातचीत में आप ये पहचान सकते हैं कि हर कोई, चाहे उनकी पृष्ठभूमि या जीवन की कहानी कुछ भी हो, प्यार, सुरक्षा और खुशी के लिए एक ही तरह की बुनियादी इच्छाएँ साझा करता है। यह एहसास सहानुभूति और करुणा को बढ़ावा दे सकता है क्योंकि आप दूसरों में खुद का प्रतिबिंब देखना शुरू करते हैं। निर्णय और बाधाएँ फीकी पड़ जाती हैं, उनकी जगह सार्वभौमिक मानवीय अनुभव की समझ आ जाती है।
आप इस बात से भी अधिक अवगत हो सकते हैं कि आपके कार्य दुनिया को कैसे प्रभावित करते हैं। ये जागरूकता अधिक सचेत सचेत जीवन जीने की ओर ले जा सकती है, जहां आपके विकल्प सामूहिक कल्याण में सकारात्मक रूप से योगदान करने की इच्छा से निर्देशित होते हैं।
छह, आनंद के क्षणों का अनुभव। आध्यात्मिक जागृति अक्सर अपने साथ आनंद और खुशी के अप्रत्याशित क्षण लेकर आती है। ये अनुभव भीतर से शुद्ध खुशी के फटने जैसा महसूस हो सकता है और अक्सर बिना किसी स्पष्ट बाहरी कारण के होता है। आनंद के ये पल आपको आश्चर्यचकित कर सकते हैं। आप किसी सांसारिक कार्य में व्यस्त हो सकते हैं या चुपचाप बैठे हो सकते हैं, जब अचानक असीम शांति और खुशी से अभिभूत हो जाते हैं। यह उस तरह की खुशी नहीं है जो बाहरी पुरस्कारों या उपलब्धियों से आती है, यह अधिक आंतरिक लगता है, जैसे कि आप अपने भीतर संतोष के गहरे कुएं से पानी निकाल रहे हों। यह आनंद अक्सर खुद से बड़ी किसी चीज़ से जुड़ाव महसूस करने के साथ होता है। ऐसा लगता है कि उस पल में आप जीवन और ब्रह्मांड में अपने स्थान के बारे में एक गहरी सच्चाई का अनुभव कर रहे हैं। ये अनुभव बहुत ही मार्मिक और परिवर्तनकारी हो सकते हैं, जो चिंता, तनाव या नकारात्मकता से मुक्त होने की एक झलक पेश करते हैं। ये अनुभव अविश्वसनीय रूप से कायाकल्प करने वाले हो सकते हैं। इस तरह के आनंद के बाद आप अधिक ऊर्जावान, आशावादी और अपने आप और अपने आसपास की दुनिया के साथ शांति महसूस कर सकते हैं। ये हम सभी के भीतर मौजूद खुशी की संभावना की याद दिलाता है, जिसे उजागर होने का इंतजार है। सात, ऊर्जा स्तर में परिवर्तन। आध्यात्मिक जागृति के दिलचस्प पहलुओं में से एक ऊर्जा के स्तर में उल्लेखनीय उतार चढ़ाव है। आपकी ऊर्जा स्पष्ट पैटर्न या पूर्वानुमानित ट्रिगर के बिना बहुत भिन्न हो सकती है। उच्च ऊर्जा की अवधि के दौरान आप अपने अंदर ऊर्जा की लगभग विद्युतीय अनुभूति महसूस कर सकते हैं। आप अधिक रचनात्मक, प्रेरित और उन गतिविधियों में संलग्न होने के लिए उत्सुक महसूस कर सकते हैं जो आपको संतुष्ट करती हैं। जो कार्य पहले कठिन लगते थे, उन्हें अब उत्साह और सहजता के साथ किया जा सकता है। ऐसा लगता है जैसे आपका पूरा अस्तित्व उच्च आवृत्ति पर प्रतिध्वनित हो रहा है, जो आपको आपके उद्देश्य और जुनून के साथ और अधिक निकटता से जोड़ता है।
ऐसे समय भी हो सकते हैं जब आपको सामान्य से ज़्यादा आराम की ज़रूरत हो। कम ऊर्जा के ये दौर कमजोरी का संकेत नहीं है, बल्कि ये संकेत देते हैं कि आपका शरीर और दिमाग आपके आध्यात्मिक विकास से जुड़ी गहन आंतरिक प्रक्रियाओं से गुजर रहा है। जिस तरह मांसपेशियों की मरम्मत और विकास के लिए गहन शारीरिक गतिविधि के लिए आराम की ज़रूरत होती है, उसी तरह आध्यात्मिक परिवर्तन के लिए अक्सर आराम और चिंतन की अवधि की ज़रूरत होती है। ऊर्जा में होने वाले इन उतार चढ़ावों को पुराने पैटर्न को त्यागने और नई अंतर्दृष्टि के एकीकरण की स्वाभाविक प्रतिक्रिया के रूप में भी समझा जा सकता है। जैसे जैसे आप सीमित विश्वासों को छोड़ते हैं और पिछले आघातों से उभरते हैं, उपचार प्रक्रिया के हिस्से के रूप में आपके ऊर्जा स्तर में गिरावट आ सकती है। इसी तरह जैसे जैसे आप होने के नए तरीके अपनाते हैं और अपने सच्चे स्व के साथ अधिक निकटता से जुड़ते हैं, आप इस संरेखण को दर्शाते हुए ऊर्जा के उछाल का अनुभव कर सकते हैं।
इन समयों के दौरान अपने शरीर और मन की बात सुनना और खुद को वह देखभाल देना ज़रूरी है जिसकी आपको ज़रूरत है। जब आप ऊर्जावान महसूस कर रहे हों तो उसे अपनाएँ और उस ऊर्जा का उपयोग रचनात्मक गतिविधियों, व्यक्तिगत विकास या बस जीवन का भरपूर आनंद लेने के लिए करें। जब आपको आराम की ज़रूरत महसूस हो तो खुद को तरोताज़ा करने के लिए समय दें।
आठ, पुरानी मान्यताओं पर सवाल उठाना आध्यात्मिक जागृति के दौरान जीवन के बारे में अपने लंबे समय से चले आ रहे विश्वासों, मूल्यों और मान्यताओं का पुनर्मूल्यांकन करना और उन पर सवाल उठाना आम बात है। आप परिवार, समाज, संस्कृति या धर्म द्वारा आपको दिए गए विश्वासों पर पुनर्विचार कर सकते हैं। आप दुनिया की अपनी वर्तमान समझ के लिए उनकी वैधता और प्रासंगिकता पर सवाल उठा सकते हैं। यह आपके जीवन के सभी क्षेत्रों को प्रभावित कर सकता है, आपका करियर, रिश्ते, जीवन शैली और यहाँ तक कि सफलता और खुशी की आपकी समझ भी। यह अनिश्चितता या भटकाव की ओर ले जा सकता है क्योंकि आप दुनिया को समझने के लिए जिस ढांचे पर भरोसा करते हैं उसे खत्म कर देते हैं। हालाँकि ये प्रक्रिया अविश्वसनीय रूप से मुक्तिदायक भी है। यह आपको उन मान्यताओं को त्यागने की अनुमति देता है जो अब आपके काम की नहीं है और नए, अधिक सशक्त दृष्टिकोणों को अपनाने की अनुमति देता है। आप अपने आप का एक अधिक प्रामाणिक संस्करण खोज सकते हैं जो बाहरी अपेक्षाओं और सामाजिक मानदंडों की परतों के नीचे छिपा हुआ है। इस प्रक्रिया को अपने प्रति दयालुता और धैर्य के साथ अपनाना महत्वपूर्ण है। लंबे समय से चली आ रही मान्यताओं पर सवाल उठाना चुनौतीपूर्ण हो सकता है और इससे कई तरह की भावनाएँ पैदा हो सकती हैं। यह एक ऐसी यात्रा है जिसके लिए साहस और अज्ञात को अपनाने की इच्छा की आवश्यकता होती है। नौ, आत्मा जागरूकता में वृद्धि। आध्यात्मिक जागृति से गुजरते समय आत्मा जागरूकता में वृद्धि होना आम बात है। जैसे जैसे आप अधिक आत्मा जागरूक होते जाते हैं, आप अपने विचारों और व्यवहारों में पैटर्न देख सकते हैं। ये कुछ स्थितियों के प्रति भावनात्मक प्रतिक्रियाएँ और बार बार नकारात्मक विचार पैटर्न हो सकते हैं। ये प्रक्रिया ज्ञानवर्धक और चुनौतीपूर्ण दोनों हो सकती है। एक और बढ़ी हुई आत्मा जागरूकता आपके कार्यों और प्रतिक्रियाओं पर अधिक नियंत्रण ला सकती है, जिससे आप अपने सच्चे स्व और मूल्यों के साथ अधिक संरेखित विकल्प चुन सकते हैं। यह आपको उन व्यवहारों को पहचानने और बदलने में भी मदद कर सकता है जो आपको पीछे खींच सकते हैं।
दूसरी ओर, अपने उन हिस्सों का सामना करना हमेशा आसान नहीं होता जिन्हें आपने अनदेखा किया हो या दबा दिया हो। आप डर, असुरक्षा या अनसुलझे मुद्दों को उजागर कर सकते हैं जिन पर ध्यान देने और उपचार की आवश्यकता है। हालाँकि, यह व्यक्तिगत विकास और उपचार की दिशा में एक आवश्यक कदम है। जैसे जैसे आपकी आत्मा जागरूकता बढ़ती है, आप अपने प्रति अधिक दयालु रवैया विकसित कर सकते हैं। ये करुणा तब बाहर तक फैल सकती है, जिससे दूसरों के साथ गहरे संबंध विकसित हो सकते हैं। दस, खोया हुआ महसूस करना। इस नई अवस्था में ढलते समय खोया हुआ या भ्रमित महसूस करना सामान्य है। आप शायद लंबे समय से चली आ रही मान्यताओं को त्याग रहे हों, अपने जीवन के विकल्पों का पुनर्मूल्यांकन कर रहे हों और अपनी पहचान के उन पहलुओं पर सवाल उठा रहे हों जिन्हें आप पहले हल्के में लेते थे। इस चरण के दौरान आपको ऐसा लग सकता है कि आप अधर में लटके हुए हैं, आप जो थे और जो बन रहे हैं, उसके बीच फंसे हुए हैं। खोया हुआ महसूस करना बाहरी दुनिया से अलगाव से भी उत्पन्न हो सकता है। जैसे जैसे आपकी आंतरिक दुनिया बदलती और विकसित होती है, आप पा सकते हैं कि आपके पिछले लक्ष्य, रिश्ते और लक्ष्य अब वही अर्थ या संतुष्टि नहीं रखते हैं। इससे अकेलेपन की भावना पैदा हो सकती है, जैसे कि आप एक ऐसी दुनिया से गुजर रहे हैं जो अब आपके साथ उसी तरह से प्रतिध्वनित नहीं होती है। हालाँकि, खोया हुआ महसूस करना अन्वेषण और खोज का अवसर है, अनिश्चितता को गले लगाने और नई संभावनाओं के लिए खुले रहने का समय है। इस दौरान उन अभ्यासों में शामिल होना जो आपको जमीन पर टिकाए रखते हैं और आपको केंद्रित करते हैं, मददगार हो सकते हैं, जैसे कि ध्यान, जर्नलिंग या प्रकृति में समय बिताना। ये अभ्यास आपको अज्ञात में नेविगेट करते समय स्थिरता और स्पष्टता प्रदान कर सकते हैं। आध्यात्मिक जागृति कैसे प्राप्त करें? शायद आप व्यक्तिगत परिवर्तन की गहरी इच्छा, खुद से बड़ी किसी चीज़ से जुड़ने की लालसा या जीवन में गहरे अर्थ और उद्देश्य खोजने की खोज के कारण आध्यात्मिक जागृति के लिए तरस रहे हैं। हालाँकि इस गहन परिवर्तन का अनुभव करने के लिए कोई एक तरीका नहीं है, लेकिन कुछ अभ्यास इस प्रक्रिया को आसान बना सकते हैं। ध्यान और माइंडफुलनेस महत्वपूर्ण हैं, जो आत्मनिरीक्षण के लिए एक शांत स्थान प्रदान करते हैं और आपके वर्तमान क्षण के बारे में जागरूकता बढ़ाते हैं। प्रकृति में समय बिताना भी गहराई से जमीन पर उतरने जैसा हो सकता है, जिससे आपको अधिक आध्यात्मिक स्तर पर व्यापक दुनिया से जुड़ने में मदद मिलती है। जर्नलिंग जैसी चिंतनशील प्रथाएँ व्यक्तिगत अन्वेषण और आपकी विकसित होती यात्रा को समझने की अनुमति देती हैं। आध्यात्मिक जागृति का मार्ग हर किसी के लिए अनूठा है, जो अपने समय और तरीके से सामने आता है। पूरी वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।